Hello and welcome to Video Guru. आज हम इस सेशन में, इस खास सेशन में ज्योमेट्री के बारे में डिस्कस कर रहे हैं और ज्योमेट्री के इस खास सेशन में हम लोग सर्कल पर बेस्ड प्रॉब्लम करने वाले हैं। रिसेंटली हम लोगों ने सर्कल पर बेस्ड बहुत सारी थ्योरम्स, मतलब जितनी होती हैं हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से, हमारे आ, हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग, उन सारी थ्योरम्स को हम लोगों हम लोगों ने डिस्कस किया और साथ ही साथ एक दो क्वेश्चन हम लोगों ने वहां पे किए और आज हम लोग सर्कल पे बेस्ड क्वेश्चन करने वाले हैं। आज के इस सेशन में हम लोग कॉर्ड्स पर बेस्ड बेस्ड क्वेश्चन करेंगे कि कॉर्ड्स कॉर्ड्स पर बेस्ड किस टाइप के क्वेश्चन फ्रेम किए जाते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो आपके सामने अच्छा एक चीज जो हम लोगों ने कॉर्ड से रिलेटेड थ्योरम पढ़ी थी उसके बारे में थोड़ा सा रिमाइंड करा देते हैं। सपोज आपके सामने अगर एक सर्कल है तो ये कहा जाता है, जो थ्योरम होती है हमारी वो ये होती है कि अगर सेंटर से आप कॉर्ड पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हो, ठीक है, अगर सेंटर से आप कॉर्ड पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हो तो ये जो परपेंडिकुलर है ये इस कॉर्ड को मिड पॉइंट पे ब्रेक करता है। एम जो होगा इसका मिड पॉइंट होगा कब, जब ये हमारा परपेंडिकुलर होगा। और हम एक रेडियस अगर ड्रॉ कर दें, रेडियस अगर हम ड्रॉ कर दें तो यहाँ पे हमारे सामने एक राइट एंगल ट्रायंगल बन जाता है और हमारे क्वेश्चन जो फ्रेम किए जाते हैं उसमें ट्रिपलेट्स का यूज बहुत ज्यादा किया जाता है। जैसे अगर आपसे कह दिया गया कि भाई जो जो आपका परपेंडिकुलर है उसकी लंबाई चार सेंटीमीटर है, ऐसे बता दिया गया, ठीक है, और जो आपका एक पूरी कॉर्ड की लंबाई बोल दी गई सिक्स सेंटीमीटर, तो आपको पता होता है कि भाई मिड पॉइंट है तो ये कितना हो जाएगा, थ्री सेंटीमीटर हो जाएगा। और रेडियस की लंबाई कितनी आ जाती है, फाइव सेंटीमीटर। तो जो हम हम लोगों ने ट्रिपलेट्स के बारे में डिस्कस किया था, जो आपके चार कॉम्बिनेशन होते हैं उन डिजिट्स का यूज बेहद किया जाता है, बेहद किया जाता है। और इस वजह से हम लोग, अगर मुझे ट्रिपलेट्स पता होती है तो हम बहुत जल्दी आंसर निकाल सकते हैं। आइए बातें आ, कम करते हुए हम लोग सीधा क्वेश्चन पे चलते हैं और आपके सामने अगला जो पहला क्वेश्चन है इस सेशन का वो आपके सामने रहा कि in a circle there are two chords A B and C D, both are at same side from centre. मतलब क्या क्या कह दिया गया कि अगर एक आपके पास ये चलो सर्कल हुआ और इसमें दो कॉर्ड के बारे में बताया गया, ये हमारा सेंटर रहा ओ, कॉर्ड के बारे में बताया गया कि दोनों एक ही साइड है भाई, ए बी और सी डी दो हमारी कॉर्ड हुई, ए बी ये हुआ हमारा और साथ ही साथ सी डी यहाँ पे निकल के आ गई। अब ये कहा जा रहा है कि ये दो हमारी कॉर्ड है, उसके बाद इनकी लंबाई भी बताई गई है आपको 16 सेंटीमीटर एंड 12 सेंटीमीटर, ठीक है, 16 सेंटीमीटर एंड 12 सेंटीमीटर ये आपको बता दिया गया। अब इसका मतलब अगर ए बी पूरी हमारी सपोज बड़ी वाली कॉर्ड जो है वो हमारी 16 सेंटीमीटर की होगी, सपोज ये जो हमारी कॉर्ड आपको दिख रही है ऊपर वाली कॉर्ड वो हमारी भी 16 सेंटीमीटर की है, इसका मतलब ये लंबाई कितनी आ जाएगी, 8 सेंटीमीटर। अगर ये पूरी सीडी हमारी 12 सेंटीमीटर है तो ये कितनी आएगी, 6 सेंटीमीटर निकल के आ जाएगी। किस केस में, जब आप सेंटर से परपेंडिकुलर ड्रॉप करोगे, जब आप सेंटर से यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करोगे तो भाई वो मिड पॉइंट पे जाएंगे और मिड पॉइंट पे जाएंगे तो वो हमारे, मान लीजिए हमने इस पॉइंट को नाम दे दिया एम का, इस पॉइंट को हमने नाम दे दिया एन का, सेंटर ओ है और जहां पे ये ए बी को इंटरसेक्ट कर रही है वो पॉइंट हमारा एम और जहां पे ये सी डी को इंटरसेक्ट कर रही है वो हमारा पॉइंट एन हो गया।
अब इसके आगे कहानी क्या बन रही है? भाई हमें क्या निकालना है? हमें रेडियस फाइंड करना है, ठीक है? हमें रेडियस फाइंड करना है। तो आपको पता है कि ओ ए और ओ सी की वैल्यू तो इक्वल ही होगी। ओ ए की वैल्यू ओ सी के बराबर होगी, इसको हमने रेडियस कैपिटल आर मान लिया। एक लंबाई और दी गई है, आपको बताया गया दोनों कॉर्ड्स के बीच का गैप मतलब ये एम एन की लंबाई आपको दे रखी है क्वेश्चन ने, दोनों कॉर्ड्स के बीच का जो गैप है वो दो सेंटीमीटर के बराबर है। तो चाहे तो आप इसको अब ट्रेडिशनल वे में सॉल्व करें, कैसे ट्रेडिशनल वे में? आपको ए एम पता है कितना है भाई? एट सेंटीमीटर आपको सी एन पता है वो है सिक्स सेंटीमीटर तो आप ट्रेडिशनली दो इक्वेशन बना सकते हैं, कैसे बनाएँगे? भाई ये तो हमारी रेडियस है, आप लिखोगे R square equal to A M square plus A M ये O M square plus A M square एक इक्वेशन यहाँ से बनेगी। दूसरी इक्वेशन आप जब ओ एन और सी में एक अपना राइट एंगल पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे, तब वहाँ से एक इक्वेशन बन जाएगी। ये ट्रेडिशनल अप्रोच हुआ, इक्वेशन बन के आप आर की वैल्यू फाइंड कर सकते हो। लेकिन हमें इस तरीके से मतलब इक्वेशन बना के नहीं सिंप्लीफाई करना, क्योंकि जो क्वेश्चंस की फ्रेमिंग होती है वो डायरेक्ट ट्रिपलेट बेस्ड होती है। अब अगर आपको ट्रिपलेट्स का आइडिया है भाई, जो हमारी ट्रिपलेट्स बनती है वो सिक्स, एट और टेन की एक ट्रिपलेट बन रही है, ठीक है ना? सिक्स, एट और टेन की ट्रिपलेट बनती है। जैसे थ्री, फोर, फाइव का जस्ट डबल है, थ्री, फोर, फाइव अगर बेसिक रेशियो हो तो जस्ट डबल करोगे सिक्स, एट और टेन की ट्रिपलेट बन जाएगी। अब चूँकि मुझे छह सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर दिख रहा है तो हम अपनी तरफ से एज्यूम कर सकते हैं छह और आठ अगर आपको दिख रहा है यहाँ पे, तो हम मान सकते हैं कि जो रेडियस की लंबाई होगी वो हमारी कितनी हो जाएगी, टेन सेंटीमीटर। ये हमारी एजम्पशन रही, ये हमारी एजम्पशन रही। कंफर्मेशन कहाँ से होगा आप खुद रियलाइज करिए। अगर यहाँ पे सबसे पहले हम ट्रायंगल की बात कर रहे हैं ओ एम ए की, हम बात कर रहे हैं ओ एम ए, ओ और ये पॉइंट एम रहा और ये पॉइंट हमारा ए। अब देखो आपने एज्यूम किया कि ये हमारा 10 सेंटीमीटर, ठीक है, और क्वेश्चन का डेटा जो है वो ए एम की लंबाई 8 सेंटीमीटर, क्लियर इतना? तो जाहिर सी बात है ये लंबाई हमारी 6 सेंटीमीटर आनी चाहिए। अगर कब 6 सेंटीमीटर तब आएगा जब हमने ओ ए की वैल्यू हमारी 10 होगी, ठीक है। सिमिलरली कंफर्म करने के लिए एक और आपको ट्रायंगल दिख रहा है O M C, O M C आपको एक ट्रायंगल दिख रहा है, ये हमारा triangle O N C, sorry O N C आपको एक ट्रायंगल दिख रहा है। अगर ये हमारा 10 है, आपको ये वैल्यू 6 दे रखी है, इसका मतलब ओ एन की लंबाई 8 सेंटीमीटर आनी चाहिए। अगर ये हमारा 10 हुआ, ओ और ये सी की लंबाई हमारी अगर 10 हुई, तो अगर सी एन हमारा 6 क्वेश्चन ने दे रखा है तो वो वैल्यू मेरी 8 सेंटीमीटर के बराबर आनी चाहिए। तो अब अगर ये 8 है और यहाँ से यहाँ तक 6 है तो बीच में 2 सेंटीमीटर का गैप बचना चाहिए, और क्वेश्चन ने बता दिया कि 2 सेंटीमीटर का गैप बच रहा है, और इस वजह से हम कह सकते हैं कि हमारी रेडियस जो होगी वो कितनी होगी, 10 सेंटीमीटर के बराबर। नॉर्मल ट्रिपलेट्स का खेल है और कुछ नहीं, ठीक है। अगर आप इस अप्रोच को नहीं सॉल्व, नहीं अप्लाई करना चाहते हो तो आपका क्वेश्चन आपको सॉल्व करना पड़ेगा, इक्वेशंस बनेगी, इक्वेशंस बना के आपको टर्मिनेट करना पड़ेगा, इस तरीके से मुझे सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। बाकी आप अगर ट्रिपलेट्स का यूज करोगे तो आपके सामने एक सेकंड में आप देखते ही आंसर बता सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं प्यारे बच्चे। अब आपके सामने ये क्वेश्चन रहा, कहा गया कि आपकी दो कॉर्ड हैं in a circle, chords A B and C D intersect at point P. P A आपको दिया गया है, पी बी दिया गया है, सी डी की वैल्यू दे रखी है, आपको बताना है पी सी की लंबाई। तो देखो क्वेश्चन का कहा।
कह क्या रहा है, जरा वो फ्रेम करते हैं। आपके पास बोल दिया गया एक सर्कल है, एक सर्कल में दो कॉर्ड बता दी गई आपको, दो कॉर्ड है भाई, और ये पॉइंट पी पर इंटरसेक्ट कर रही हैं ए बी और सी डी, दो हमारी कॉर्ड्स थी जो कि एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं पॉइंट पी पे। अब जो मेन चीज है यहाँ पे, आपको वैल्यूज भाई पुट करनी है, और आपको कंफ्यूजन अगर हो रहा हो कि पी हमारा सेंटर है तो गलत बात है, ये आपका सेंटर नहीं है, कहीं पे भी वो आपको इंटर, कहीं पे भी इंटरसेक्ट कर सकती है, जहां पे इंटरसेक्ट कर रही है वही पॉइंट हमारा पी है। लंबाई क्या दे रखी है, पी ए की वैल्यू आपको 6 सेंटीमीटर, ये आपको 6 दिया गया। साथ ही साथ आपको ये बता दिया गया कि जो पी बी की लंबाई है वो 4 सेंटीमीटर है, ये हमारा 4 सेंटीमीटर हो गया, ठीक है, यहां तक बात क्लियर। उसके बाद आपको पूरी सी डी की लंबाई 11 सेंटीमीटर, मतलब पूरे कॉर्ड की लंबाई आपको 11 सेंटीमीटर दे रखी है। अच्छा, जो हम लोग थ्योरम जानते हैं वो थ्योरम क्या कहती है, वो कहती है कि P A multiplied by P B ये बराबर होता है P C multiplied by P D के। ये थ्योरम हम लोग जानते हैं। अब यहाँ पे पी ए पी बी की वैल्यू तो दे रखी है, पीसी की वैल्यू मुझे नहीं दे रखी, तो हम क्या करते हैं, पीसी की वैल्यू अपनी तरफ से कुछ मान लेते हैं। चलो हमने मान लिया अपनी तरफ से एक्स। अब पीसी की लंबाई अगर एक्स हो गई तो पूरा सीडी जो है वो 11 सेंटीमीटर है, पूरा सीडी जो है वो 11 सेंटीमीटर है, तो ये वैल्यू कितनी बच जाएगी, 11 माइनस एक्स, ठीक है। पी से लेकर के डी तक की वैल्यू मेरी 11 माइनस एक्स हो गई। अब वैल्यूज पुट करके मुझे सिंप्लीफाई करना है, तो हम पी ए की वैल्यू रखते हैं। पी ए की वैल्यू कितनी है, आपको दिख रहा है 6 है। पी ए की वैल्यू है 6 मल्टीप्लाइड बाई पी बी की वैल्यू आपको दे रखी है 4 के बराबर, इक्वल टू पीसी की लंबाई हमने कितना एज्यूम किया अपनी तरफ से, एक्स एज्यूम कर लिया, और पी डी की लंबाई की बात करें तो वो 11 माइनस एक्स दे रखी है, ठीक है, इतना। अब देखो हम अभी हम अगर आपके सामने ये क्वेश्चन, जब आपको ये क्वेश्चन दिया जाएगा एग्जाम में, तो वहां पे आपके सामने ऑप्शन होंगे, आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना के सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। अगर आपसे सामने क्वेश्चन में ऑप्शन होता तो आप अभी हमने नहीं दिया इसलिए हम सॉल्व करके आपको दिखाएंगे। अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलेगा तो वहां पे ऑप्शन होंगे, आप एक्स की वैल्यू यहाँ पे पुट करके आप एक्स की वैल्यू आप तुरंत बता सकते हो। लेकिन अभी हमें क्या करना होगा, सिंप्लीफाई करना होगा। तो सिंप्लीफाई करते हैं, यहाँ पे होगा ये minus x square minus x square इस साइड आएगा तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस ये आपका इस साइड इलेवन एक्स होगा, इस साइड लेके आएंगे तो माइनस का इलेवन एक्स हो जाएगा, और प्लस ट्वेंटी फोर तो पड़ा हुआ है, प्लस ट्वेंटी फोर और इक्वल टू जीरो के बराबर। यहां तक कहानी क्लियर हो गई। अब मुझे इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई कर, 24 के ऐसे दो फैक्टर चाहिए मुझे जिसको ऐड करने पे मुझे क्या मिल जाए, 11 मिल जाए। तो वो फैक्टर्स हो गए मेरे माइनस एट और माइनस थ्री, ये हो गए फैक्टर्स। लेकिन जब आप इनकी वैल्यूज पुट निकालोगे तो साइन चेंज होगा और ये वैल्यू हो जाएगी मेरी 8 और ये वैल्यू हो जाएगी मेरी 3 के बराबर। तो कहीं ना कहीं हमें जो दिख गया कि x की जो वैल्यू आई है वो 8 सेंटीमीटर और 3 सेंटीमीटर दो दी मिल रही है आपको। इसका मतलब ये हुआ भाई अगर यहाँ पे 3 रखोगे तो ये 8 आएगा, यहाँ पे अगर 8 रखोगे तो ये वैल्यू 3 के बराबर। आपसे पीसी पूछा गया था, ठीक है, आपसे पीसी की लंबाई पूछी गई थी, वो आपकी 8 सेंटीमीटर भी हो सकती है और 3 सेंटीमीटर भी हो सकती है। तो 8 या फिर 3 ये हमारे पीसी की वैल्यू निकल के आ गई, ठीक है। भाई एक्स की वैल्यू आप कुछ भी ले सकते हो, 8 भी ले सकते हो, 3 भी ले सकते हो, ठीक है। यहां तक कहानी क्लियर हुई। चलिए अगर ये बात क्लियर है भाई मूव करेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आइए और देखते हैं। तो इस क्वेश्चन में अगर देखा जाए, आपसे कहा जा रहा है कि in a circle having centre O, एक आपका सर्कल है जिसमें ओ सेंटर है और उसमें ए बी और सी डी दो आपकी कॉर्ड्स हैं जो कि एक दूसरे को 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करती हैं। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को बस क्वेश्चन आपका एक मीडियम मात्र है, न्यूमेरिक नंबर।
इस क्वेश्चन के माध्यम से हम एक थ्योरम प्रूव करेंगे, थ्योरम सीखेंगे जिसपे हमारे इसे न्यूमेरिकल नंबर पे क्वेश्चन दिए जाते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आपसे कहा गया कि हमारे सामने एक सर्कल है भाई, ठीक है, ये एक हमारा सर्कल हुआ। इस सर्कल में दो कॉर्ड है जो कि एक दूसरे को 90 डिग्री पर इंटरसेक्ट करती हैं, तो हमने ड्रॉ कर दिया। ये हमारी दो आपकी दो हो गई भाई कॉर्ड्स, कौन कौन सी, ए बी और सी डी। ए बी और सी डी हमारी दो कॉर्ड्स हो गई और ये एक दूसरे को 90 पर इंटरसेक्ट करती हुई दिख भी रही है आपको। हमने कहा ओ इसका सेंटर है, जैसा कि क्वेश्चन ने बताया कि ओ इसका क्या है, सेंटर है, ठीक है, ओ सेंटर हुआ। अब हमें क्या करना है कि हमारी खुद की पहले कुछ एजम्पशंस होंगी। ये पॉइंट पी पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है, हमारी खुद की एजम्पशंस कैसी होंगी जरा उसके बारे में कह लेते हैं। हमने कहा कि जो हमारी अपने खुद से एज्यूम कर रहे हैं, लेट जो हमारी कॉर्ड्स हैं उनकी लंबाई हम इस तरीके से एज्यूम करेंगे, ठीक है, किस तरीके से भाई, जो हमारी कॉर्ड्स हैं हमने कहा कॉर्ड ए बी की जो लंबाई है उसको हमने अपनी तरफ से मान लिया टू स्मॉल ए के बराबर, जबकि जो सी डी कॉर्ड है उसकी लंबाई हमने टू और स्मॉल बी मान लिया। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि कॉर्ड की लंबाई हमने डबल डबल मानी है, two A two B. Reason यह है कि अभी आधा करना पड़ेगा, इसलिए अगर इंटीजर नंबर मिलेगा तो कैलकुलेशन आसान होगा। और उसके बाद ये ओ से लेकर के पी तक की दूरी, मतलब इंटरसेक्टिंग पॉइंट जो है जहां पे कॉर्ड्स एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है वहां से लेकर के सेंटर तक की जो दूरी है, ओ से लेकर के पी तक की दूरी को हमने अपनी तरफ से मान लिया स्मॉल सी, और रेडियस तो हमारी कैपिटल आर अपनी तरफ से ले ले रहे हैं। अब हमारी जो खुद की, खुद हम क्या करने चल रहे हैं, हमने कहा कि आप सेंटर से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दो दोनों कॉर्ड पे। यहाँ पे भी हमने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, इस पॉइंट को हमने नाम दिया एम का और इस पॉइंट को हमने नाम दिया एन का। जाहिर सी बात है अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा है, अगर सेंटर से हम कॉर्ड पे कोई परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं तो वो जो पर, जो परपेंडिकुलर जिस पॉइंट पे टच करता है वो मिड पॉइंट होता है। इसका मतलब अगर ये मिड पॉइंट है और आपने अभी अभी कितना एज्यूम किया, पूरी सीडी की लंबाई को आपने टू बी मान रखा है, इसका मतलब ये लंबाई आपकी कितनी हो जाएगी, स्मॉल बी हो जाएगी। भाई एम से लेकर के डी तक की दूरी भी स्मॉल बी हुई और आपकी एम से लेकर के सी तक की भी दूरी आपकी स्मॉल बी ही हुई। सिमिलरली अगर हम बात करें ए एन, एन भी आपका मिड पॉइंट ही होगा क्योंकि आपने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया तो ये आपका मिड पॉइंट होगा। अब अगर पूरा ए बी जो है वो टू ए है तो ये वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, स्मॉल ए हो जाएगी। यहां से हम इस चीज को क्या करते हैं, मिला देते हैं। अब हम यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करने चल रहे हैं। सबसे पहले ये हमारी रेडियस है capital R capital R capital R. अगर हम बात करें यहाँ पे ओ एम और आपका D, O M D triangle में बात करें, राइट एंगल ट्रायंगल में ओ एम डी में, तो आपको दिख रहा होगा कि जो आर स्क्वायर है, आर स्क्वायर की वैल्यू जो आपको देखने को मिल रही है वो मिल रही है भाई ओ एम स्क्वायर। आप लिखोगे यहाँ पे ओ एम स्क्वायर और प्लस यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा बी, तो आप कहोगे स्मॉल बी स्क्वायर। ऐसे ही यहाँ पे देखा जाए अगर इस जगह पे तो ओ ए की बात करें, यहाँ पे कितना दिख रहा है कैपिटल आर स्क्वायर, भाई ऊपर वाले ट्रायंगल में लगा रहे हैं ओ आर स्क्वायर बराबर ओ एन स्क्वायर, ये आपको दिख रहा है ओ एन स्क्वायर और प्लस ये वैल्यू आपको स्मॉल ए के बराबर दिख रही है, स्मॉल ए स्क्वायर। अब अगर इन दोनों को हम ऐड करें नॉर्मली तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा two R square equal to, यहाँ पे आप लिखोगे O M square plus O N square और प्लस आप कहोगे दूसरे ब्रैकेट में A square plus B square. अब किसी तरीके से मुझे O M square plus O N square की ही वैल्यू मुझे फाइंड करनी है, यहाँ तक तो कहानी हो गई। अब जरा देखते हैं ट्रायंगल ओ एम और पी में, ये जो आपको ट्रायंगल दिख रहा है ओ एम और पी, ये ट्रायंगल जो दिख रहा है यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो ओ पी स्क्वायर की वैल्यू होगी, जिसको कि हमने सी माना है अपनी तरफ से, तो ओ पी स्क्वायर की जो वैल्यू होगी, मतलब सी स्क्वायर की जो वैल्यू होगी वो हो जाएगी एक तो आपका ओ एम स्क्वायर, एक तो हो जाएगा आपका ओ एम स्क्वायर, और प्लस दूसरी साइड जो होगी आपकी क्या हो जाएगी P M square, P M square, ठीक है, पी एम स्क्वायर हो गया। अब ये हुआ हमारा सी स्क्वायर इक्वल टू, दिख रहा है मुझे ओ एम स्क्वायर प्लस, फिर आपको दिख रहा है ओ एम स्क्वायर तो दिख ही रहा है, प्लस पी एम जो दिख रहा है, पी एम, ये देखो जरा, तो पी एम जो है हमारा ओ एन के बराबर है, पी एम की जगह पे ओ एन लिख सकते हैं क्योंकि ये आपका एक परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है। तो ये वैल्यू हमारी क्या होगी, बराबर होगी पी एम और पी ओ, ये हमारा जो बन रहा है पी एम और ये ओ एन बराबर हुआ, इसकी जगह पे हम लिख सकते हैं ओ एन स्क्वायर। अब आपको दिख रहा होगा कि हमें P M, O M square plus O N square की वैल्यू मिल चुकी है, और वो वैल्यू हमारी है कितनी, वो है हमारी वैल्यू सी स्क्वायर के बराबर। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जो हमारे सामने ये ऊपर इक्वेशन लिखी हुई है, इससे हमें जो रिजल्ट मिला वो मिला इसी O M square plus O N square की जगह पे हमें सी स्क्वायर रखना है। तो हमारा जो रिजल्ट रहा फाइनली, वो रिजल्ट रहा two R square equal to two R square equal to A square plus B square और प्लस सी स्क्वायर। तो A square plus B square plus C square, इस चीज को हम यहाँ पे भी लिख सकते हैं, ठीक है। इस जगह पे लिख रहे हैं, आपका जो रिजल्ट मिला है वो मिला है two R square equal to A square plus B square और प्लस सी स्क्वायर। ये है हमारा ओवरऑल रिजल्ट। ये रिजल्ट मेन है, थ्योरम आपको हमने डिराइव करके दिखा दी, चीजों को समझ लीजिएगा अच्छे से, डेरिवेशन आपके सामने रहा। बस करना यह है कि हमें ये रिजल्ट याद होना चाहिए हमेशा। तो आइए देखते हैं इस रिजल्ट को अप्लाई करके कैसे क्वेश्चन फ्रेम फाइंड करेंगे हम लोग, सॉल्व कैसे करेंगे। यहाँ तक तो कहानी क्लियर हो गई। अब मुझे इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे, मुझे रिजल्ट याद है, हम सीधा लिखेंगे भाई कि two R square equal to A square plus B square और प्लस स्मॉल सी स्क्वायर। अब मुझे जो जो वैल्यूज दी गई है उन वैल्यूज को हम पुट करते हैं। आपसे रेडियस पूछी गई है और आप देखें अगर तो आपको कॉर्ड्स की लंबाई दे रखी है, कितनी है, 18 सेंटीमीटर। इसका मतलब हमने एबीसी क्या है, एबीसी कॉर्ड की जो है, एबीसी जो है जो एक्चुअल में कॉर्ड की लंबाई है उसका आधा है, क्योंकि आपने कॉर्ड की लंबाई कितना एज्यूम किया था, टू ए। तो अगर हम कॉर्ड की लंबाई रखेंगे, अभी आपको कितना दिख रहा है, 18 और 12 दिख रहा है, इनका आधा करो तो कितना होगा, ये ये हो जाएगा 9 और ये कितना हो जाएगा 6। तो ए बी की वैल्यू हमारी ये है 9 और 6, जबकि ये सी की वैल्यू 6 ही है। तो हम यहाँ पे पुट करेंगे A square plus B square plus C square, तो कैसे पुट करेंगे, आप 9 का स्क्वायर लिखोगे कितना आएगा 81 प्लस, फिर आप बी का स्क्वायर लिखोगे 6 का स्क्वायर कितना हो गया 36 हो गया, प्लस यहाँ पे आप देखेंगे फिर से 6 है तो 6 का स्क्वायर कितना हुआ 36 हुआ। ये हमारे टू आर स्क्वायर की वैल्यू है। अब जब टू आर स्क्वायर की वैल्यू इतने के बराबर हुई तो आप कहोगे आर स्क्वायर की वैल्यू कितने के बराबर होगी, या फिर टू आर स्क्वायर ही लिखते हैं एक बार, तो two R square equal to add करो तो छत्तीस छत्तीस हो गया आपका बहत्तर, बहत्तर एक हो गया तिहत्तर, सेवेंटी थ्री और प्लस एट्टी, तो एट्टी और सेवेंटी थ्री मिलके हो जाएगा वन फिफ्टी थ्री के बराबर।
ठीक है? अस्सी और सत्तर, एक सौ पचास, बिल्कुल सही है। तो अब यहाँ पे आर स्क्वायर की वैल्यू जब आप लिखोगे तो ये वैल्यू हो जाएगी दो गुणे सात चौदह, और फिर ये हुआ वन तो दो गुणे छह बारह, छिहत्तर दशमलव पाँच। ये आर स्क्वायर की वैल्यू है सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव ये आर स्क्वायर की वैल्यू है। तो आर की वैल्यू कितनी होगी तो आपको होगी square root of seventy six point five centimetre. तो ये हमारे रेडियस की वैल्यू निकल के आ गई square root of seventy six point five centimetre. ये हमारा करेक्ट आंसर है। कहने का मतलब ये है, अगर आपको ये थ्योरम्स पता है, ये आपको थ्योरम पता है, ये रिजल्ट आपको पता है, तो आपके लिए क्वेश्चन कुछ नहीं है। रिजल्ट आपको नहीं पता तो आप परेशान होगे, फिर सॉल्व करने के लिए पूरा आपको डिराइव करना पड़ेगा। क्लियर इतना? चलिए, ये कहानी तो क्लियर हुई भाई, यहाँ तक तो हमारा क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट पॉइंट पे बात करते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन के माध्यम से हमने आपको एक थ्योरम भी सिखाया है यहाँ पे। इस क्वेश्चन में कहा गया, अब हम लोग बात करने चल रहे हैं कॉमन कॉर्ड की, ठीक है। जैसा कि बोला गया, उभयनिष्ठ जीवा बोलते हैं इसे। कहा जा रहा है कि दो सर्कल, सबसे पहला पॉइंट क्या कि जब दो सर्कल जिनकी रेडियस इक्वल हो, ये भी आपका फर्स्ट पॉइंट। कब, किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, तो है, किस तरीके से फाइंड करते हैं लेंथ ऑफ कॉमन कॉर्ड, उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई किस तरीके से ज्ञात करते हैं। तो आपको सबसे पहले बताया जा रहा है कि दो सर्कल ऐसे हैं जो कि एक दूसरे के सेंटर से होकर के गुजर रहे हैं। ये हमारा फर्स्ट पॉइंट रहा, ये हमारा दूसरा, ये हमारा पहला सर्कल रहा, ये हमारा दूसरा सर्कल है। और ये दोनों के बारे में ये बताया गया कि इनकी लंबाई, इनके जो रेडियस है भाई, वो रेडियस क्या है, दोनों की रेडियस बराबर है और दोनों एक दूसरे के सेंटर से होकर के गुजर रहे हैं। एक दूसरे को पॉइंट ए और पॉइंट बी पे चलो हमने कहा इंटरसेक्ट कर रहे हैं। कैसे बोला गया कि इनकी जो कॉमन कॉर्ड है उभयनिष्ठ जीवा, उसका नाम इन्होंने बताया ए बी के बराबर, ठीक है। तो एक रिजल्ट ही प्रूव कर लेते हैं, उसके बाद तो आप डायरेक्ट आंसर लिख दोगे। सपोज इनकी रेडियस इक्वल है, पॉइंट कौन सा है कि जब आपको बोला जाए कि सर्कल्स हैविंग इक्वल रेडियस और उसके साथ ही साथ पासेस थ्रू their centres, एक दूसरे के केंद्र से होकर के गुजर रहे हो, तो उस कंडीशन में देखो अगर ये पूरी की पूरी कैपिटल आर है, अगर ये लंबाई आपकी भाई कैपिटल आर ही होगी, और आप जानते हो कि जब हम परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं तो इस मिड पॉइंट पे जाता है ये, क्लियर है इतना। इसका मतलब ये भी बिल्कुल मिड, अगर ये आर है तो ये भी बाइसेक्टर ही हो रहा होगा। इसका मतलब ये कितना हो गया आपका आर बाई टू, और इधर भी कितना हो गया आर बाई टू हो गया। साथ ही साथ आप यहाँ पे इनको मिला भी सकते हैं, ठीक है, आप इनको मिला सकते हैं। अगर ये चीज आपको नहीं समझ आए तो हम इस चीज को ऐसे भी कर सकते हैं, जरा फिर से देखा जाए, ठीक है ना। यहाँ पे हम आपके सामने ए दो हमारे सर्कल हुए जो एक दूसरे के सेंटर से होकर के गुजर रहे हैं। ये ए बी इनकी कॉमन कॉर्ड हो गई, ए और बी। इनके सेंटर का गैप तो वही होगा भाई, इस सेंटर पूरा का पूरा कितना है कैपिटल आर, मतलब यहाँ से यहाँ तक की जो लंबाई है वो कितनी है कैपिटल आर है। इसको मिला दो ये भी कितना होगा कैपिटल आर ही होगा, इसको मिला दो ये भी कितना होगा कैपिटल आर होगा। दिख रहा है सब कुछ, कुल मिला के क्लियर ये हो गया। अगर हम इस पॉइंट को नाम दे दें सी वन सेंटर वन और इसको नाम दे दें सी टू सेंटर टू, और इस पॉइंट को हम नाम दे दे रहे हैं एम का, तो आपको पता है कि भाई सेंटर से आपने यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, ठीक है? सेंटर से आपने यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉप किया तो ये जो लाइन ए बी है, ये जो हमारा कॉर्ड दिख रही है ए बी इसका मिड पॉइंट ही होगा। अगर ये इसका मिड पॉइंट है तो कहीं ना कहीं हमारा जो टारगेट है वो यही वैल्यू फाइंड करना है कि ए एम हमें मिल जाए किसी तरीके से। और आपको दिख रहा है कि ये जो आपको दिख रहा है A C one C two A C one C two जो दिख रहा है, तीनों भुजाएँ बराबर दिख रही हैं आपको। Capital R capital R capital R इसका मतलब क्या हुआ कि जो triangle A C one C two रहा A C one C two ये आपका क्या बन गया? इज़ एन ये बन गया आपका इक्विलैटरल ट्रायंगल ये आपका बना इक्विलैटरल ट्रायंगल ठीक है? अब ये अगर आपका इक्विलैटरल ट्रायंगल हो गया तो ज़ाहिर सी बात है, ये जो लंबाई आपको दिख रही है, ये इसकी हाइट दिख रही है आपको, है ना? तो आप कह सकते हैं कि ए एम जो लंबाई होगी ए एम वो इस ट्रायंगल की हाइट है। और ट्रायंगल की हाइट क्या होती है? Root three by two multiplied by side side कितनी है? कैपिटल आर तो अब यहाँ पे आप देखो ए एम की लंबाई निकल के आ गई और आपको पता है ए बी क्या होगा? इसी ए एम का डबल होगा। तो आप कहोगे यहाँ पे पूरी लंबाई ए बी जो रही, वो कितनी रही? इसी का डबल। तो इसका डबल करोगे तो वैल्यू कितनी आएगी? Root three into capital R. तो कहने का मतलब जो कॉर्ड की लंबाई मिल गई मुझे, वो मुझे, वो लंबाई मुझे मिल गई root three multiplied by capital R. इसका मतलब वही रे, वही आपको जब कॉमन कॉर्ड की लंबाई पूछा जाएगा तो जो रेडियस आपको दी रखे उसी को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करके आपको आंसर लिखना है। तो फाइनल जो हमारा आंसर रहा वो कितना रहा? फाइव रूट थ्री के बराबर। अब आपको एग्ज़ाम में क्वेश्चन मिलेगा तो आपको ये रिज़ल्ट याद रखना है, ऐसा नहीं कि पूरा आपको डिराइव करना है, आपको ये रिज़ल्ट याद रखना है और आपको तुरंत आंसर बताना है five root three centimetre. Clear इतना? ये आपका कॉमन कॉर्ड फाइंड करने का पहला स्टेप रहा। और इसमें खास बात क्या रही कि भाई having equal radius and passes through their centres, ये आपका पहला पॉइंट रहा। कंडीशन और भी बनती है इसमें, आइए देखते हैं भाई सेकंड कंडीशन कौन है। सेकंड कंडीशन में ये आपसे कहा जा रहा है कि 6 सेंटीमीटर 8 सेंटीमीटर दो अलग अलग रेडियस वाले आपके सर्कल हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं पॉइंट ए और बी पे। चलिए देखते हैं, दो हमारे सर्कल बन गए, पहला सर्कल और दूसरा सर्कल, ठीक है। और इसमें कहा गया कि इनके सेंटर के गैप कुछ ज्यादा है भाई, इनके सेंटर का गैप कितना है, सेंटर का गैप बताया गया 10 सेंटीमीटर के बराबर, ये है आपका 10 सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसमें आपको ये बताया हम सेंटर को सी वन सी टू कह दे रहे हैं भाई, चलो ठीक है। ये है इनकी कॉमन कॉर्ड, हमने कह दिया कॉमन कॉर्ड है इसकी, और कितनी है कॉमन कॉर्ड ए और बी। रेडियस जो बताई गई वो 6 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर, इसको हमने कह दिया 6 सेंटीमीटर, इसको हमने कह दिया 8 सेंटीमीटर। इनके सेंटर का जो गैप दिया गया वो 10 सेंटीमीटर के बराबर दिया है। जो इनके सेंटर का गैप है ये हमारा सी वन सेंटर है, ठीक है भाई। यहाँ पे जो सेंटर हमने लिखा है ये है हमारा सी वन के बराबर। अब मेन पॉइंट वाली बात ये है कि ये जो आपको दिख रहा है, ये जो आपको ट्रायंगल दिख रहा है A C one C two, इसको हम इस तरीके से बना ले रहे हैं। Triangle A C one C two जो आपको दिख रहा है ए सी वन सी टू, इसकी डायमेंशन जरा देखो, ये 10 है, ये 8 है और ये 6 है। आपने यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप किया है, ठीक है? और आपको इसी परपेंडिकुलर की लंबाई निकालनी ये पॉइंट हमारा क्या है, इस पॉइंट को हम एम नाम दे दे रहे हैं, मिड पॉइंट है ये कॉर्ड का। किसी तरीके से मुझे ए एम की लंबाई पता चल जाए, ए एम की लंबाई पता चल जाएगी, आप जस्ट डबल करोगे ए बी मिल जाएगा, क्योंकि एम ए बी का मिड पॉइंट है। क्लियर? अब कैसे निकलेगा ये, तो हमें आप लोगों ने राइट एंगल ट्रायंगल भी पढ़ रखा है, पढ़ पढ़ ली हो आप लोग राइट एंगल ट्रायंगल। तो राइट एंगल ट्रायंगल में हम लोग क्या अप्लाई करते थे, हम लोग एरिया अप्लाई करके तुरंत आंसर निकाल देते थे। जरा देखो कैसे, हम अगर इसको ट्रायंगल माने तो भाई ये आपको दिख रहा है एट सिक्स और टेन, ये मुझे पता चल गया एक राइट एंगल ट्रायंगल, एक समकोण त्रिभुज है ये। कैसे पता चला, ट्रिपलेट्स फॉर्म हो रही है, सिक्स एट और टेन, जिसमें हाइपोटेनियस आपका टेन सेंटीमीटर है, बाकी दोनों लंबाइयां आपकी छह सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर है। कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, ट्रायंगल का जो एरिया हम लोग लगाएंगे वो एरिया पता है आपको हाफ बेस इंटू हाइट, तो हाफ, अब देखो अगर हम बेस पूरा इसको दस माने तो आप कहोगे हाफ बेस कितना हुआ दस, और हाइट कितनी आपको दिख रही है ए एम, ए एम मुझे हाइट दिख रही है, यही बराबर होगा। अगर आप इसको राइट एंगल ट्रायंगल मान रहे हैं, राइट एंगल ट्रायंगल है फिलहाल, तो यहाँ पे ये एक साइड आपकी परपेंडिकुलर और बेस ये भी तो है, सिक्स और एट के बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री के बराबर है, तो इस वजह से ये भी तो हमारा भाई बेस और परपेंडिकुलर बने। तब आप यहाँ पे कह सकते हो कि इसका एरिया जो हुआ half multiplied by eight multiplied by six. अब जब आप इस चीज को सिंप्लीफाई करोगे तो यहाँ पे हाफ और हाफ कैंसिल हुआ, और ए एम की लंबाई जो आपको दिख रही है यहाँ पे, ए एम की जो लंबाई दिख रही है छह गुणे आठ कितना हुआ अड़तालीस, अड़तालीस डिवाइड बाई टेन करोगे तो ये फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर आ गया। तो मुझे ए एम की जो लंबाई दिखी वो मुझे दिख गई 4.8 सेंटीमीटर। तो अगर ए एम हमारा 4.8 है तो हमारा ए बी कितना होगा, तो आप कहोगे 2 मल्टीप्लाइड बाई 4.8 और आपका आंसर आएगा 9.6 सेंटीमीटर के बराबर। इस तरीके से हमने देखा कि अगर कभी इसकी जो कंडीशन बन रही है इसमें एक राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म हो रहा था और एरिया को अप्लाई करके हम लोगों ने कॉर्ड की लंबाई फाइंड कर ली, तो हमारा ये जो रहा ये सेकंड पॉइंट रहा। थर्ड पॉइंट जब आपको कुछ और, और ही दिख जाए तो आइए देखते हैं किस तरीके से हमारा थर्ड पॉइंट कौन सा बनता है। इस क्वेश्चन में अगर देखा जाए जो हमारा एक थर्ड पॉइंट बच रहा है भाई कॉमन कॉर्ड की लंबाई किस तरीके से फाइंड करते हैं, तो उसमें जो एक पॉइंट बचा आपका कि वो आपके सामने है कि two circle having radius 15 centimetre and 13 centimetre, दो आपके सर्कल हैं और जिनकी रेडियस आपको बताई है 15 सेंटीमीटर और 13 सेंटीमीटर, और इनके सेंटर के बीच का गैप हमें फाइंड करना है। आपको कॉमन कॉर्ड की लंबाई ऑलरेडी दे रखी है, तो आपसे कहा गया कि कॉमन कॉर्ड की लंबाई पता है, सेंटर के बीच का गैप फाइंड करना है सी वन और सी टू, ठीक है। अब ये पॉइंट, ये कॉमन कॉर्ड है भाई हमारी ए बी। अब जाहिर सी बात है कॉमन कॉर्ड अगर आपकी बारह चौबीस सेंटीमीटर है, ये पॉइंट हमारा कौन सा है, इस पॉइंट को हमने एम नाम दिया, ठीक है, और ये सी वन सी टू तो है ही है। अब यहाँ पे ट्रायंगल्स हमें बनाने हैं, आपको दिख रहा है ये पंद्रह सेंटीमीटर और ये बन रहा है मेरा तेरह सेंटीमीटर। किसी तरीके से अगर हम सी वन एम और सी टू एम ये फाइंड कर ले तो मेरा आंसर आ जाएगा। और आपको पता है कि भाई ये परपेंडिकुलर ही ड्रॉप किए गए हैं। तो अब एक बात बताइए, अगर ए बी पूरा 24 सेंटीमीटर है तो ए से लेकर के एम तक की दूरी कितनी हो जाएगी, 12 सेंटीमीटर के बराबर। ए एम पूरा 12 सेंटीमीटर होगा। ये आपको एक राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है, तो सी वन एम की दूरी कितनी होगी, सी वन और एम की दूरी।
अगर आप देखें यहाँ पे कितना दिख रहा है 15 और यहाँ पे दिख रहा है 12, तो 12 और 15 रेशियो कितना बन रहा है, 12 और 15 का जरा रेशियो अगर आप बताएँ तो 12 और 15 का रेशियो 4 और 15, 4 और 5 का बन रहा है। 12 और 15 को सिंप्लीफाई करूं तो कितना बन रहा है, 4 और 5। अगर ये 4 है ये 5 है तो ये कितना होगा, सी वन एम कितना होगा, 3 होगा। और कितना गुना आपको दिख रहा है, 3 गुना दिख रहा है, ट्रिपलेट्स की बात कर रहे हैं तो 3 4 5 का रेशियो बनता है। इसका मतलब सी वन एम की वैल्यू कितनी आ गई, 9 सेंटीमीटर के बराबर, 9 सेंटीमीटर आपको दिख गया। बातें अगर ना समझ आई हो तो पाइथागोरस थ्योरम आप अप्लाई करके चेक कर सकते हैं। यहाँ पे क्या कह दिया फिर से हम आपको बताते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे हम क्या कर दिए वो थोड़ा सा आपको बताते हैं यहाँ पे। तो <clears throat> चलिए, तो यहाँ पे ये वैल्यू है हमारी 15 सेंटीमीटर के बराबर, ये 13 सेंटीमीटर है, ठीक है, ये हमारा 13 सेंटीमीटर है। इसका मतलब ये वैल्यू को कितना दे रखा है क्वेश्चन ने, ये है हमारा 12 सेंटीमीटर। तो अब आप देखो 12 और 15 का रेशियो कितना बन रहा है, 4 और 5 का बन रहा है, तो 4 और 5 है तो ये 3 होना चाहिए, 3 4 5 तभी राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा, ठीक है ना। तो अब हमें करना क्या है ओवरऑल, मुझे ये कितना दिख रहा है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, वो हो गया। नहीं तो आप पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करते कहते आप 15 का स्क्वायर 225, 12 का स्क्वायर 144, 225 में 144 अगर आप घटाते तो ये वैल्यू मेरी कितने के बराबर निकल के आती है, 81 के बराबर। 81 का स्क्वायर रूट लेते तो 9 सेंटीमीटर आ जाता, ठीक है। अब ट्रिपलेट्स अगर आपको आइडिया है तो भाई खुद रियलाइज करिए, अगर एक, एक साइड हमारी 12 सेंटीमीटर, एक साइड हमारी 13 सेंटीमीटर, तो यहाँ से यहाँ तक सी टू एम की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 12 5 13 की ट्रिपलेट बनती है, 13 12 दिया है ऑलरेडी, कितना बच गया ये 5 सेंटीमीटर के बराबर। अब आपको सी वन एम पता चल गया, सी टू एम पता चल गया, तो टोटल आपकी लंबाई कितनी हो गई, कहां से कहां तक, सी वन सी टू कितना हो गया, आप कह दोगे 14 सेंटीमीटर के बराबर। तो सेंटर के बीच का जो गैप रहा वो रहा हमारा 14 सेंटीमीटर। राइट एंगल ट्रायंगल ही फॉर्म होगा जब कॉमन कॉर्ड की लंबाई ज्ञात करने के लिए कहा जाएगा। तो कॉमन कॉर्ड की लंबाई किस तरीके से फाइंड करते हैं वो हमने देख लिया, ठीक है। ओवरऑल हम लोगों ने देख लिया कि कॉर्ड पे बेस्ड आपके क्वेश्चन कैसे फ्रेम किए जाते हैं। कॉर्ड पे बेस्ड क्वेश्चन कॉर्ड की लंबाई ही अभी फाइंड कर रहे थे। इसके बाद जो कहानी आएगी वहां पे कॉर्ड्स पर बेस्ड हम लोग एंगल वाले जो क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। नेक्स्ट जो सेशन होगा उसमें और भी चीजें इसी के आगे बढ़ाते चले जाएंगे हम लोग, ठीक है। आगे अभी इसके बाद आपको मिसलेनियस प्रॉब्लम्स भी करनी है, मिसलेनियस प्रॉब्लम जहां पे ट्रायंगल और सर्कल सब मिला करके आपके सामने प्रॉब्लम होगा। तो मेरे प्यारे बच्चे आज के लिए इतना ही, और अगले लेक्चर में फिर मुलाकात होगी, तब तक बिल्कुल ख्याल रखिए अपना, ठीक है। Okay, bye bye, take care, have a good day, thank you.